हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पृष्ठाधारी और समद्विपार्श्व पत्ती की आंतरिक संरचना के बारे में समझेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पृष्ठाधार पत्ती वे पत्तियां जिनकी ऊपरी और निचली सतह में भिन्नता पाया जाता है, ऐसी पत्ती को पृष्ठाधारी पत्ती कहते हैं। और ये विशेषता है द्विबीजपत्री पौधों का। जैसे आम वगैरह की पत्ती देखेंगे तो इस तरह का होता है। दूसरा समद्विपार्श्व पत्ती, ऐसी पत्तियां जिनकी ऊपरी और निचली सतह दोनों लगभग समान होते हैं, एक जैसे होंगे, ऐसी पत्ती को समद्विपार्श्व पत्ती कहते हैं। और ये विशेषता होता है एकबीजपत्री पौधों का। जैसे धान में देखे होंगे, केला में, मक्का में, तो इस तरह का पत्ती पाया जाता है। आप एक केले के पत्ती को और एक आम के पत्ती को लाकर देखें और दोनों पृष्ठ को देखें, उनका देखेंगे तो आप तो कहेंगे दोनों में भिन्नता है सर, दोनों में ऊपरी और निचली सतह थोड़ा थोड़ा अंतर आया है दोनों में। लेकिन वास्तव में यदि उनकी आंतरिक संरचना, उसके यहाँ काट को बनाएंगे, उसको देखेंगे तो स्पष्ट रूप से दोनों में अंतर होता है। चलिए उसकी आंतरिक संरचना को समझते हैं। सबसे पहले मैं एक पृष्ठाधारी पत्ती की संरचना बनाता हूं। ये देखिए पत्ती का ऊपरी सतह, ये निचला सतह हो गया। ऊपरी सतह पर एक मोटा क्यूटिकल का आवरण पाया जाता है इस तरह से, जबकि निचली सतह पर पतला क्यूटिकल का आवरण होगा। और दूसरा अंतर है, यहां पर देखिए ये जो निचला सतह है इस पर रंध्र या स्टोमेटा पाए जाते हैं, जबकि ऊपरी सतह पर नहीं पाए जाते। तो देखिए यहां पर ही अंतर स्पष्ट हो जा रहा है कि इसकी दोनों पृष्ठ भिन्न भिन्न है। अब उसके बाद इसके जो ऊपरी और निचली सतह है इसके बीच का पूरा भाग ये कहलाता है मीजोफिल। तो यहाँ पे हम मीजोफिल बनाएंगे। इसी में आप देखे होंगे जो सिराएं होते हैं उन सिराओं को भी बनाना होगा। सिराओं अर्थात जो जिस पर कि संवहन पुल पाए जाएंगे। तो यहाँ पर मैं एक संवहन पुल को बना दे रहा हूँ।
इस तरह से देखिए, ये हो गया एक संवहन पुल। लेकिन ये जो संवहन पुल है ये बाहर से एक आवरण से घिरा होता है, जिसको कि bundle sheath, बंडल आच्छद कहते हैं। इस तरह से देखिए, ये मृदुतक अर्थात पेरेन्काइमा कोशिकाओं का बना होता है ये आवरण, और ये ऊपरी और निचली जो बाह्य त्वचा है यहाँ तक फैल जाता है, इधर भी फैल जाएगा, इधर भी फैल जाएगा। तो इसको भी यहाँ हम लोग इस तरह से बना के दिखा सकते हैं। ये देखिए, ऐसे इसकी कोशिकाओं को आप बना सकते हैं, यहाँ तक फैला दीजिए इसको, इधर भी। ये पूरे बंडल छाद की कोशिकाएं हैं जिनका विस्तार ऊपरी और निचली बाह्य त्वचा तक हो गया है। यहाँ पर हमको संवहन पुल को दिखाना है, तो चलिए यहाँ पर कुछ इस तरह से संवहन पुल को भी आप बना सकते हैं। ये हो गया जाइलम, और बाकी जो इसमें बच गए ये सभी कोशिकाएं हो गए फ्लोएम। अब इसमें मीजोफिल कोशिकाओं को भरना है। इसमें दो तरह के मीजोफिल होते हैं, एक होंगे पेलिसेड और एक होते हैं स्पॉन्जी। पेलिसेड अर्थात इस तरह के, देखिए ये कोशिकाएं एक दूसरे से ऐसे सटे सटे होते हैं और लंबे स्तंभ के जैसे होंगे इस तरह से। खासतौर पे जो अपर एपिडर्मिस या ऊपरी जो बाह्य त्वचा है उसकी सतह पर पाए जाएंगे ये, इधर उस सतह की ओर इस तरह के। और दूसरा Spongy parenchyma का बना हुआ मेसोफिल, तो वो कुछ इस तरह का रहेगा। देखिए उसको दूर दूर बीच बीच में, जिसके कारण एयर स्पेस बच जाता है, ऐसा कुछ आप बना सकते हैं इसमें। ये देखिए, अब बाकी सभी में डॉट डॉट करके इस तरह से आप इसमें हरित लवक को बना देंगे। ऐसे सभी में क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, ऐसे दोनों तरह के जो पेरेन्काइमा सेल हैं, स्पॉन्जी और पैलिसेड। ये देखिए बन गया इसका संरचना, बहुत आसान है। इसी तरह से आप सभी में भर लेंगे। इधर भी कुछ बना देंगे स्पॉन्जी सेल को। इन दोनों में अंतर यही है कि इनके बीच में एयर स्पेस बन जाता है, जबकि इसके बीच में कोई एयर स्पेस नहीं होता। ये थोड़े से छोटे गोलाकार आकार के होते हैं, जबकि ये स्तंभाकार आकार के होते हैं। ये हो गया इसका आंतरिक संरचना। नामांकन करेंगे, दोनों का चित्र बना लें उसके पश्चात। तो चलिए इसका भी यहाँ पर चित्र को बना लेते हैं। इसमें भी ऊपरी और निचली बाह्य त्वचा पाया जाता है, तो उसको पहले बना लेते हैं। इस तरह से इसका संरचना बनेगा। ध्यान रखेंगे इसमें जब कोशिकाएं बनाते रहेंगे तो बीच बीच में आपको कुछ कोशिकाएं ऐसे बड़े आकार का बना देना है। ये जो कोशिकाएं हैं ये बुलीफॉर्म कोशिकाएं कहलाते हैं। और देखिए इसमें ऊपरी बाह्य त्वचा पर भी रंध्र है और नीचे भी पाया जाता है रंध्र। इसके दोनों सतह पर इस तरह से रंध्र पाए जाएंगे। इसके ऊपर क्यूटिकल का स्तर होगा, पतला क्यूटिकल, नीचे भी होगा। इसमें भी सिराएं पाए जाते हैं, सिराओं में ही संवहन पुल होता है, जाइलम फ्लोएम पाए जाएंगे। तो इसमें भी ये जो बीच का हिस्सा मीजोफिल कहलाएगा और इस मीजोफिल में भी हमको संवहन पुल दिखाना है। तो जैसे इसमें किया हूँ दो कलर से, इसमें भी यहाँ पर बना देते हैं। ये हो गया जाइलम, इस तरह से बना लेंगे इसमें। ये सभी जाइलम हैं और इनको ऐसे घेरे हुए फ्लोएम, इसमें कुछ फ्लोएम को ऐसे दिखा दीजिए, स्पष्ट रहे आपको, इसलिए अलग अलग कलर में बना दिया जा रहा है इसको।
और इसको घेरे हुए बंडल छाद, bundle sheath जो आवरण है इसको घेरे हुए, उसको हम इसी के समान इस कलर में बना देते हैं। देखिए, लेकिन इसमें ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो कोशिकाएं हैं ये कोशिकाएं पेरेन्काइमा नहीं हैं, बल्कि ये स्क्लेरेन्काइमा कोशिकाएं हैं। तो इनका थोड़ा सा आकार अलग बना दे रहे हैं ऐसे, ताकि आपको स्पष्ट रहेगा ये भी कि दोनों में बंडल छाद की जो कोशिकाएं हैं ये अलग अलग प्रकार के होते हैं। ये इस तरह से। और जो बचे इसमें, ये जो बाकी हिस्सा बच गया, इसमें इस तरह के जो पेलिसेड अर्थात ये जो लंबे खंभ के आकार के हैं स्तंभाकार, ये कोशिकाएं उस पर नहीं होंगे। इसमें सिर्फ इस तरह का स्पॉन्जी जो पेरेन्काइमा है ये पाया जाता है। तो इसमें बाकी हम सभी को Spongy parenchyma से ऐसे भर देंगे इस तरह से। इधर भी, और इन सभी में भी आपको इस तरह से क्लोरोप्लास्ट को दिखा देना है। हरित लवक सभी में पाए जाएंगे पूरे स्पॉन्जी कोशिकाओं में।
तो देखिए ये हो गया दोनों का चित्र। अब चलिए दोनों का नामांकन एक साथ कर लेते हैं। देखिए पत्ती की आंतरिक संरचना में कुल तीन भाग दिखाई देते हैं। ऊपर की तरफ ऊपरी बाह्य त्वचा, नीचे की तरफ निचली बाह्य त्वचा, और दोनों के बीच में ये जो दिखाई दे रहा है ये मीजोफिल। ये जो ऊपरी बाह्य त्वचा है इसको कहा जाता है अभ्यक्ष बाह्य त्वचा, अंग्रेजी में कहें तो एडाक्सियल एपिडर्मिस, दोनों में पाया जाएगा। इस एपिडर्मिस के ऊपर ये देखिए, इसमें चूंकि मोटा परत है, इसमें पतला परत है, ये है क्यूटिकल का।
ये कहलाता है क्यूटिकल। अब नीचे की तरफ आ जाएं तो देखिए इसमें एडाक्सियल और ये कहलाएगा एबाक्सियल, अपाक्ष बाह्य त्वचा। इसमें जो निचली बाह्य त्वचा है इसको कहते हैं अपाक्ष, एबाक्सियल एपिडर्मिस। इसमें भी होगा ये क्यूटिकल, इसमें भी क्यूटिकल। ये जो मीजोफिल है, पृष्ठाधारी पत्ती में दो तरह की कोशिकाएं होते हैं इसमें, और इसमें सिर्फ एक ही तरह की। ये जो खंभ के आकार के हैं इनको कहा जाता है पेलिसेड मीजोफिल, इसमें नहीं पाया जाता। ये जो दिखाई दे रहा है गोलाकार, ये कहलाते हैं Spongy parenchyma, ये दोनों में पाया जाता है। इसके अतिरिक्त यहाँ पर देखिए ये जो दिखाई दे रहे हैं ये कहलाएंगे जाइलम, ये जो बाकी दिखाई दे रहा है ये कहलाएगा फ्लोएम, और ये जो घेरे हुए संरचनाएं हैं ये पूरे, ये कहलाते हैं bundle sheath, बंडल छाद। किसके बने हैं ये? पेरेन्काइमा के, इसी कोशिका के बने हुए हैं, तो ये भी ध्यान रखना है आपको। इसमें देखें तो इसमें भी ये होगा जाइलम, ये होंगे फ्लोएम, और ये है इसका bundle sheath, लेकिन ये बना हुआ है स्क्लेरेन्काइमा का, तो इसको भी इधर ही लिख लेते हैं। ये हो गया जाइलम, ये हो गए फ्लोएम, और ये जो बंडल छाद की कोशिकाएं हैं ये हैं स्क्लेरेन्काइमा। यहाँ पर देखिए ये रंध्र, इधर भी रंध्र, तो ये स्टोमेटा इधर भी होगा। इसमें सिर्फ नीचे की तरफ यहाँ पर स्टोमेटा है। तो ये चित्र हो गया, मैं हिंदी में नामांकन अभी कर दूंगा, इसको समझ लीजिए थोड़ा सा। इसमें क्या विशेषता है कि जो ऊपरी बाह्य त्वचा है, एडाक्सियल एपिडर्मिस है, इसके ऊपर मोटा क्यूटिकल पाया जाता है। इसके मीजोफिल में दो तरह के मीजोफिल पाए जाएंगे, एक पेलिसेड और एक स्पॉन्जी। देखिए स्पॉन्जी जो पेरेन्काइमा है इसके बीच बीच में जो खाली स्थान है ये कहलाता है एयर स्पेस, वायु कोश।
Air space. और उसके बाद यहाँ पर ध्यान देना है संवहन पुल में तो जाइलम फ्लोएम होंगे और जाइलम फ्लोएम के बाहर दोनों साइड आवरण पाया जाता है जिसको bundle sheath कहते हैं, और इस आवरण की कोशिकाएं पेरेन्काइमा के बने होते हैं। तो इसका विशेषता हो गया निचली सतह पर रंध्र पाए जाते हैं, ऊपरी सतह पर नहीं होते, होते भी हैं तो बहुत कम। तो देखिए स्पष्ट दिख रहा है पृष्ठाधारी में ऊपर के पृष्ठ की संरचना कुछ अलग और नीचे के पृष्ठ की संरचना कुछ अलग। अब उसके बाद इसमें देखिए, इसमें ऊपरी और निचली दोनों तरफ की जो एपिडर्मिस है इसमें रंध्र पाए जाते हैं, एक समान हो गया। इसमें जो मीजोफिल की कोशिकाएं हैं पूरे एक ही तरह के हैं, Spongy parenchyma के बने हुए। और इसमें जो ये bundle sheath है, इस bundle sheath की जो कोशिकाएं हैं ये स्क्लेरेन्काइमा के बने हैं, और यहाँ पर जाइलम फ्लोएम तो होगा ही। इन पत्तियों की ऊपरी सतह पर ये कुछ बड़ी खाली और रंगहीन कोशिकाएं दिखाई दे रहे हैं, इनको बुलीफार्म कोशिका कहते हैं। ये कोशिकाएं वाष्पोत्सर्जन क्रिया को नियंत्रित करते हैं। जब इन बीच की स्पंजी कोशिकाओं में जल की कमी होने लगती है उस समय बुलीफार्म कोशिकाएं जल को अवशोषित कर फूल जाते हैं और जिसके कारण पत्तियां मुड़ जाती हैं और स्टोमेटा छुप जाते हैं और वाष्पोत्सर्जन की दर धीमी हो जाती है। और ये बाकी कोशिकाएं जब स्फीत अवस्था में आ जाते हैं, फूल जाते हैं, उस समय बुलीफार्म कोशिकाओं से जल बाहर निकलता है और जिसके कारण ये जो मुड़ी हुई पत्तियां थी वो सीधी हो जाती हैं और वाष्पोत्सर्जन सामान्य गति से होने लगता है। तो ये एकबीजपत्री पौधों का एक विशेषता है, खासतौर पे घास कुल के पौधों में बुलीफार्म सेल पाए जाते हैं। तो ये तो हो गया दोनों के बारे में थोड़ा सा वर्णन, अंतर भी आप देख के समझ सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप पृष्ठाधारी पत्ती एवं समद्विपार्श्व पत्ती की संरचना को समझ गए होंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।